सो नमस्कार दोस्तों D C G S M tools में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पे UFI की तरफ से बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट आपके सामने यहाँ देखने को मिल रहा है और UFI का सॉफ्टवेयर वर्जन आ गया है one point six point zero point two two zero two. Sixth anniversary है इनकी और इन्होंने इस अवसर पे ये हमें अपडेट दिया है। चलो लेट ही सही लेकिन बहुत दुरुस्त दिया है। अब यहाँ पे अपडेट में क्या क्या खास है वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लो क्योंकि ये चैनल दोस्तों आपके बहुत काम का है। यहाँ पे आपको मोबाइल रिपेयरिंग टूल्स, हार्डवेयर से रिलेट रिलेटेड या फिर सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो भी टूल्स हैं उनके रिव्यूज़ वगैरह मिलते हैं और जो है ऑनेस्ट रिव्यू मिलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये विंडोज़ 11 में सपोर्ट करेगा। इसका थीम जो है डार्क कर दिया गया है, बाकी के जो प्रीलोडर वगैरह बग्स थे वो फिक्स कर दिए गए हैं। और जो सबसे मेन इसका जो आकर्षण है वो है सैमसंग की ई एम एम सी का फर्मवेयर अपडेट करना, यानी कि सैमसंग की ई एम सी का RPMB clean करना। और RPMB के बारे में अगर आपको नहीं पता है तो Dc Mobilesolution पे मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप जाके देख लेना, नहीं तो काफ़ी वीडियोस जो है आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। उन वीडियोस को देखेंगे तो RPMB के बारे में आप समझ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो अपडेट था दोस्तों ईजी जेटेक में था और ईजी जेटेक का जो बजट था वो बहुत हाई पहुँचता था, तो लोगों के बजट से वो बाहर चला जाता था। ठीक है, और वो इसी के कारण लोग जो है ईजी जेटेक को ज़्यादा प्रेफर करते थे कि उसमें RPMB clean का ऑप्शन आ चुका है और उसमें जो है यूएफएस का सपोर्ट है। तो अभी तक तो यूएफएस का तो सपोर्ट UFI में आया नहीं है, बट लेकिन बात जो है एक साल पहले से चल रही है, लेकिन अभी तक वो अपडेट नहीं आया और हो सकता है बहुत जल्द आने का उसके चांसेस हैं। तो दोस्तों UFI जो है ई एम एम सी के मामले में मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है वो ईजी जेटेक से मुझे बेहतर लगता है, क्योंकि बजट के हिसाब से भी और वैसे भी आपका जो है पूरा, अगर आप UFI box खरीदते हैं सोलह सत्रह अठारह हज़ार रुपये में तो आपको सारा कुछ ई एम एम सी का मिल जाता है उसमें। ठीक है, और बाकी के इसके जो है इंटरफेस है वो भी बहुत ईजी रहता है। परचेज़ करना चाहो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर है और या फिर वेबसाइट का लिंक है, वहाँ से ले सकते हो। ठीक है, तो और ऐसी बात नहीं है मैं ईजी जेटेक को दोष नहीं दे रहा हूँ, ईजी जेटेक भी बहुत ज़बरदस्त टूल है, थोड़ा महंगा पड़ता है लेकिन बहुत पावरफुल है, उसमें यूएफएस का भी सपोर्ट है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखेंगे कि सैमसंग की काफ़ी ई एम एम सीज़ आपको दिखाई देंगी, इनके जो है F F E file, F F U file आपको यहाँ पे दिखाई देंगी। अब ऐसा नहीं है कि अगर यहाँ पे मान लो उसकी firmware factory file update file नहीं है तो फिर आप उसका RPMB clean नहीं कर पाएंगे सैमसंग की ई एम एम सी का। ठीक है, अब यहाँ पे नीचे देखेंगे, ये तो अभी इसकी एफ एफ यू फाइल के मॉडल्स आपको दिखाए जा रहे हैं कि इनके ये जो सैमसंग के मॉडल्स हैं ये वाले सारे मॉडल्स में सपोर्टेड हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे कि read firmware dump from E M M C, तो यहाँ पे जैसे कि हमने पहले वीडियो बनाई थी इस जेटेक पे Dc Mobilesolution पे, तो वहाँ पे हमने उसी का डंप लेके उसी से अपडेट किया था, उसका RPMB clean किया था। सेम वही मेथड आप इसमें यहाँ पे अपना सकते हैं। अब यहाँ पे आ, किसी भी सैमसंग की ई एम एम सी का फर्मवेयर डंप रीड करके उसको उस पर दोबारा चढ़ाएंगे तो उसका जो है RPMB clean हो जाएगा, ये ऑप्शन इसमें दे रखा है। ठीक है, तो ये दोस्तों बहुत ही अच्छा अपडेट था UFI की तरफ से, मुझे बहुत बेहतर लगा और जो है इससे UFI की मार्केट दोबारा लौट के आएगी। ठीक है, यही आशा करते हैं। और दोस्तों इसका जो लाइव है, हम RPMB clean करने का वीडियो है, वो Dc Mobile Solution पे जाएगा, वो ज़रूर देख लेना आज, ठीक है। क्योंकि यहाँ मैंने आपको केवल अपडेट बताया, कितना काम करता है नहीं करता है, वो सारी चीज़ें आपको Dc Mobile Solution पे आज पता लग जाएंगी। तो जाके वीडियो ज़रूर देख लेना, उसको मिस मत करना, ठीक है। अगर जिनके पास UFI है, download link in the description मिलेगा, इसके सेटअप को डाउनलोड कर लो और यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है दोस्तों। और यही था वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दिया करो, उससे थोड़ा हमारा हौसला बढ़ जाता है और आगे वीडियो बनाने का थोड़ा मन भी करता है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।